Hey guys, welcome back to my another video. और दोस्तों आज हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं जो कि सभी के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, चाहे वो कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहा हो तो उस हिसाब से भी यहाँ पर क्वेश्चन बनाए गए हैं, और चाहे वो सी एच ओ ट्रेनिंग कर रहा हो, चाहे वो कॉलेज स्टूडेंट्स हो, सभी को ध्यान में रखकर video रिकॉर्ड किया जा रहा है। तो दोस्तों आप video को लास्ट तक जरूर देखना। और आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है pancreatitis. उससे पहले हम एक मोटिवेशनल या फिर एक अच्छा कोटेशन के साथ में उसको स्टार्ट करते हैं जो कि होने वाला है अपने पेरेंट्स के लिए। तो चलिए गाइज।
क्या खूब कहा है किसी ने, पानी पीना है तो गिलास से पीजिए, बिसलरी में क्या रखा है। पानी पीना है तो गिलास से पीजिए, क्या रखा है बिसलरी में। सेवा करनी है तो माँ बाप की कीजिए, क्या रखा है इन लड़कियों में।
चलिए फ्रेंड्स हम pancreatitis यहाँ पर देख लेते हैं। pancreatitis आपको पता होगा कि pancreatitis means inflammation of pancreas होता है। ओके फ्रेंड्स, बट जो इन्फ्लामेशन होता है वो कहाँ होता है ये आपको शायद नहीं पता होगा। तो वो एसिनार सेल्स के अंदर होता है। जब कोई भी इंस्पेक्टर ऑफ ओडाई पर कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है तो वहाँ पर pancreatic juice and bile remains inside the pancreas, so वहाँ पर इन्फ्लामेशन एसिनार सेल्स के अंदर डेवलप होता है। ओके एंड नेक्स्ट हम देख लेते हैं इसके कॉजेज। कॉजेज के अंदर फर्स्ट कॉज रख फर्स्ट कॉज है यहाँ पे अपना stone obstruction in sphincter of Oddi. Sphincter of Oddi है, वहाँ पर स्टोन ऑब्स्ट्रक्शन हो गया, फिर बाल ऑब्स्ट्रक्शन हो गया, बाइल का ऑब्स्ट्रक्शन हो गया, तो उसके कारण पेनक्रियाज के अंदर पैनक्रियाटिक जूस रिमेन्स हो जाएगा और वहाँ पे इन्फ्लामेशन कॉज कर देगा। एंड सेकंड कॉज है यहाँ पे अल्कोहलिज्म। अल्कोहलिज्म तो alcoholism and stone obstruction in sphincter of Oddi, ये दोनों एसोसिएटेड कॉज हैं। कौन से कॉज हैं? एसोसिएटेड, एसोसिएटेड कॉज हैं दोनों। ओके नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं heavy fatty diet. Heavy fatty diet मतलब आप ज़्यादा फैट ले रहे हो डाइट के अंदर तो वो भी pancreatitis कॉज कर सकती है। नेक्स्ट फोर्थ कॉज यहाँ देख लेते हैं हम, ट्रॉमा। आप कहीं भी ट्रैवल कर रहे हो या फिर आ, कहीं से गिर गए आप, जैसे पेनक्रियाज पे प्रेशर पड़ा है, पेनक्रियाज के अंदर इंजरी हुई तो वहाँ पे ट्रॉमा, ट्रॉमा के कारण हुआ, तो वहाँ pancreatitis होने के चांसेस हो जाते हैं। एंड नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे cause number fifth, viral bacterial less common cause होते हैं। या तो वायरल pancreatitis हो सकता है या फिर बैक्टीरियल pancreatitis हो सकता है। तो यहाँ पे मैं आपको इम्पोर्टेंट कॉज बताए हैं, लिमिटेड कॉज मैं आपको बता रहा हूँ, लिमिटेड साइन symptoms मैं आपको बताऊँगा, लिमिटेड diagnosis जो कि क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं।
ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट हम देख लेते हैं यहाँ पे इसकी pathophysiology. तो pathophysiology के अंदर मैं आपको बता देता हूँ कि जैसे कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन हुआ, कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन हुआ इंस्पेक्टर ऑफ ओडाई में या फिर बाइल जूस के अंदर या पैनक्रियाटिक जूस के अंदर कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन हुआ तो pancreatic juice and biles remain inside. जो पैनक्रियाटिक जूस है और बाइल्स है वो pancreas के अंदर ही रह जाएंगे। अब वो दोनों अंदर रह जाएंगे तो इंटेरोकाइनेज है, जो इंटेरोकाइनेज होता है एंजाइम, वो एस्पायरेटेड हो जाएगा सेंटोरिनी डक्ट के अंदर, वो एस्पायरेट हो जाएगा सेंटोरिनी डक्ट के अंदर। और ज-, जब सेंटोरिनी डक्ट के अंदर इंटेरोकाइनेज आ जाएगा तो जो ट्रिप्सिनोजन होता है, जो कि इनएक्टिव फॉर्म होती है, ओके, जो ट्रिप्सिनोजन एंजाइम होता है इनएक्टिव फॉर्म के अंदर, उसको एक्टिव फॉर्म में आने के लिए इंटेरोकाइनेज की ज़रूरत होती है, प्रेजेंस चाहिए होती है। जैसे ही enterokinase Santorini duct of Santorini में आएगा तो ट्रिप्सिनोजन एक्टिव होकर ट्रिप्सिन में चेंज हो जाएगा। और ट्रिप्सिन एक कैटालाइटिक एंजाइम होता है। कैटालाइटिक मीन्स फैगोसाइटोसिस, इसके अंदर एक क्वालिटी होती है, कैटालाइटिक एंजाइम बोलते हैं इसलिए इसको। और ये क्या करता है, ट्रिप्सिन जो एसिनार सेल होती हैं उनको डैमेज कर देता है और इसी को हम pancreatitis बोलते हैं। ओके फ्रेंड्स, ये हो गया अपना pathophysiology. नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं यहाँ पे क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस की। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस के अंदर सबसे पहले देख लेते हैं सीवियर पेन। तो यहाँ पे क्वेश्चन बनता है सीवियर पेन से। सीवियर पेन, जो पेन होता है वो रेडिएट होता है, तो वो रेडिएट कहाँ से कहाँ होता है, एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि pain radiated from the, uh, left upper quadrant to left shoulder and back is seen which conditions. ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाएगा कि जो सीवियर पेन रेडिएट हो रहा है upper quadrant to, uh, left shoulder and back, तो वो किस कंडीशंस में होता है। तो यहाँ पे pancreatitis में देखने को आपको मिलता है। स्टेटोरिया, स्टेटोरिया एक ऐसी कंडीशन है जिसके अंदर, अ, फीसेज होता है, जो स्टूल होता है उसके अंदर फैट आती है, उसे स्टेटोरिया कहा जाता है। मतलब बल्कि स्टूल बोल सकते हो आप उसको, वो बल्कि स्टूल देखने को मिलता है यहाँ पे। और जो सीवियर पेन होता है, ये पेन है ना आफ्टर मील, आफ्टर मील बढ़ जाता है, मतलब, अ, pain worsen, uh, after take the meal. Okay friends, next हम बात करेंगे यहाँ पे क्लेन साइन की, जो कि इसका करेक्टराइज्ड फीचर्स है।
Cullen sign discoloration around the periumbilical region, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ इसको कि जो पेरी अम्बिलिकल रीजन होता है उसके अंदर ब्लूइश डिस्कलरेशन हो जाता है, उसी को ही कुलेन साइन कहा जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे देखने को मिलता है टर्नर साइन। टर्नर साइन क्या होता है? ब्लूइश डिस्कलरेशन होता है। फ्रेंड्स यहाँ डीसीआर का मीन है डिस्कलरेशन, तो blue discoloration of flank area. Flank area मैं आपको शुद्ध हिंदी में बता देता हूँ, अपन बोलते हैं कि बगल, बगल मीन्स जो इलियक, इलियक रीजन होता है, उस इलियक और इधर बैक के साइड में जो बगल में बोलते हैं अपन, उसको फ्लैंक एरिया कहा जाता है। तो फ्लैंक एरिया के अंदर ब्लूश डिस्कलरेशन होना टर्नर साइन कहलाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पर diagnosis की, तो assessment of Cullen sign and Turner sign. यहाँ पे हम कुलेन साइन और टर्नर साइन देख, देखेंगे, हमें कुलेन साइन और टर्नर साइन देखने को मिलेगा pancreatitis के अंदर। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करेंगे most specific marker serum lipase increase and serum amylase also increase. जो मोस्ट स्पेसिफिक मार्कर है pancreatitis का वो सीरम लाइपेज इंक्रीज होता है एंड सीरम अमाइलेज भी इंक्रीज होता है। यहाँ पे नेक्स्ट देखते हैं स्टूल एग्जामिनेशन। स्टूल एग्जामिनेशन जब आप करोगे तो फैटी स्टूल देखने को मिलेगा, फैटी बल्कि स्टूल देखने को मिलेगा, means steatorrhoea, steatorrhoea, okay, steatorrhoea. And यहाँ पे नेक्स्ट हम जो डायग्नोस कराएंगे वो यूएसजी और एक्सरे कराएंगे ताकि एग्जैक्ट इन्फ्लामेशन अपन डिटेक्ट कर सकते हैं, उसमें अपन इन्फ्लामेशन को देख सकते हैं एक्सरे और यूएसजी में। नेक्स्ट हम बात करेंगे treatment की। तो treatment के अंदर जो acute pancreatitis होता है वो ऑटोमेटिकली रिजॉल्व हो जाता है विद इन सेवन डेज। तो acute pancreatitis के अंदर हमें कोई treatment नहीं लेना है। अब वो आप ऐसे मत सोचना कि ऑटोमेटिक रिजॉल्व हो जाएगा, आपको पहले डायग्नोस कराना पड़ेगा कि वो एक्यूट है या क्रॉनिक है। Okay friends, and chronic pancreatitis के अंदर जो ड्रग ऑफ चॉइस होती है, DOC means drug of choice होती है, वो मेपेरिडीन होती है, but morphine is absolutely contraindicated because it spasm the pancreas and may increase the pain in the abdominal area and abdominal distension. Okay, so यहाँ मॉर्फिन एब्सोल्युटली कॉन्ट्राइंडिकेटेड होती है। नेक्स्ट यहाँ पे नथिंग बाई माउथ रखना है पेशेंट को। pancreatitis वाले पेशेंट को मुंह से कुछ भी नहीं देते हैं, टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन इंडिकेट किया जाता है, तो यहाँ पे टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन दिया जाता है। यहाँ सर्जिकल मैनेजमेंट, आ, हम देख लेते हैं। यहाँ एक विप्पल प्रोसीजर किया जाता है, जैसे विप्पल ऑपरेशन के नाम से भी जाना जाता है।
जिसके अंदर रिमूवल ऑफ नेक्रोटिक टिश्यू, जो एसिनार सेल के अंदर इन्फ्लामेशन हुआ था, जो एसिनार जो टिश्यूज़ थे उनके अंदर इन्फ्लामेशन हो रहा था, तो जो नेक्रोटिक टिश्यू हैं, जो जिनकी डेथ हो गई, उन टिश्यू को इस प्रोसीजर के अंदर, इस ऑपरेशन के अंदर रिमूव कर दिया जाता है। ओके फ्रेंड्स, तो ये था आज का हमारा video. So thanks for watching this video guys, and फिर।